हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। गाइस वीडियो की टॉपिक आपने थंबनेल में देख लिया होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको एक आईडी सजेस्ट करने वाले हैं जिसके माध्यम से आप pan card अप्लाई कर सकते हैं एंड अच्छा खासा इनकम उस आईडी के थ्रू जनरेट कर सकते हैं। pan card को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। तो किस प्रकार से गाइस इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे एंड अपना आईडी क्रिएट करेंगे और कितना हमें इसमें कमीशन मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले। तो चलिए बिना देरी के करते गाइस इस वीडियो को शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल में पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर ले और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को बाद में लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों उसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन के या कंप्यूटर के क्रोम ब्राउजर को ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है नवनिर्मित इंडिया। जैसे इस चीज को सर्च करेंगे गाइज आपके सामने नवनिर्मित इंडिया डॉट कॉम का एक वेबसाइट आ जाएगा। आपको सिंपली फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो रीडायरेक्ट आप नवनिर्मित इंडिया के होम पेज में इंटर हो जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ आ सकते हैं। तो होम पेज का यूजर इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइज ये जो आईडी है NSDL pan का है, इसमें आप गाइज ओटीपी के थ्रू, बायोमेट्रिक के थ्रू अपना pan card अप्लाई कर सकते हैं एंड डाउनलोड कर सकते हैं। अब गाइज इस वेबसाइट की बात करें, नवनिर्मित इंडिया वेबसाइट ट्रस्टेड वेबसाइट है, आप पूरी तरह सिक्योर है। आईडी क्रिएट करने से पहले आपको हम इसका कुछ इंटरफेस दिखा देते हैं, जैसे कि इसमें क्या क्या सर्विसेज आपको प्रोवाइड की जाएगी। जैसा कि देख सकते हैं pan card का स्टेटस आप चेक कर सकते हैं, डाउनलोड ई pan card कर सकते हैं, pan card को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं, अपना न्यू pan card बना सकते हैं। और गाइस नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे प्लान्स, तो किस प्रकार से प्लान्स इसमें दिया जाता है। यहाँ पे तीन भाग में डिवाइड किया गया है, रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर। आप तीनों का आईडी ले सकते हैं। जी गाइस आपको रिटेलर का आईडी लेना है तो उसके लिए आपको 199 का पेमेंट लगेगा और डिस्ट्रीब्यूटर के लिए 249 का और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर के लिए 299 का। अब इसमें सर्विसेज क्या क्या आपको मिलेंगी ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। एंड गाइस इसमें आपको 24 इंटू सेवन व्हाट्सअप सपोर्ट मिलेगा, ऑनलाइन बिलिंग सपोर्ट मिलेगा। हम बात करें रिटेलर और डिस्ट्रीब्यूटर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर में क्या फर्क है। अगर डिस्ट्रीब्यूटर का आईडी लेते हैं तो आप अपने नीचे अगर रिटेलर आईडी अगर किसी को देते हैं तो उससे भी आप इनकम जनरेट कर सकते हैं। अगर आप सुपर डिस्ट्रीब्यूटर लेते हैं तो आप अपने नीचे distributor and retailer ID generate कर सकते हैं, जिससे आपका अगर कोई रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर अगर वर्क कर रहा है तो उससे भी आपको अच्छा खासा इनकम आ जाएगा। रिटेलर में आपको एक pan card अप्लाई करने के लिए वन हंड्रेड सेवन रुपीज का पेमेंट लगेगा, डिस्ट्रीब्यूटर में आपको वन हंड्रेड टू रुपीज का पेमेंट लगेगा और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर में आपको वन हंड्रेड का पेमेंट लगेगा pan card अप्लाई करने के लिए। ये गाइस प्लान हो गया। इसमें हम रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करेंगे तो आप यहाँ पे सिंपली देखेंगे तो तीनों के नीचे रजिस्टर का ऑप्शन दिख रहा है, तो आप किसी में भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर आपको अपर साइड में यहाँ रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है तो आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ पे आपको अपना फुल नेम इंटर करना है। आप यहाँ पे गाइस आपको अपने एड्रेस का डिस्ट्रिक्ट नेम इंटर करना है, पिन कोड यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। यहाँ पे आपको एक अपना वैलिड ईमेल आईडी इंटर करना है। यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद गाइस आप अपने शॉप का नेम या कंपनी का नेम आप यहाँ मैनुअली इंटर कर सकते हैं या फिर अगर कोई नाम नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है, पिन नंबर इंटर करना है, उसके बाद सेलेक्ट अकाउंट टाइप का ऑप्शन दिया है, आप जस्ट इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे कि आप किस चीज के लिए आईडी ले रहे हैं, रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर। जैसे अभी हम रिटेलर पे अगर क्लिक करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं वन नाइनटी नाइन रुपीज का पेमेंट शो कर रहा है। उसी प्रकार से अगर डिस्ट्रीब्यूटर अगर सेलेक्ट करेंगे तो टू फोर्टी नाइन और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर में टू नाइनटी नाइन, ये चीज आपको शो करेगा। पूरा डिटेल्स आपको फिल कर लेना है। फिल करने के बाद आपको यहाँ पे पे एंड रजिस्टर का ऑप्शन दिख रहा है, आपको जस्ट इस पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पॉपअप आ जाएगा। Account created, ID password has been successfully send to your email. Guys आपका जो आईडी और पासवर्ड है वो आपके ईमेल आईडी में सेंड कर दिया गया है, आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। अब गाइस आपको यहाँ पे क्या करना, ओके कर देना है। ओके करने के बाद गाइस आपको वापस आना है, यहाँ लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करके लॉगिन कर जाना है जो आपके ईमेल आईडी पे आया है गाइस। उसके बाद गाइस आप साइट में कुछ इस प्रकार से लॉगिन कर जाएंगे, आपका user name, email address, mobile number वगैरह शो कर जाएगा। पहले आपको अपना पेमेंट कंप्लीट करना होगा, तभी जाके आप सर्विसेज का लाभ ले सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पेमेंट पे क्लिक करेंगे। आपके सामने नवनीत कम्युनिकेशन का क्यूआर कोड आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे किसी भी माध्यम से अपने यूपीआई के माध्यम से, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से इसको स्कैन करके अपना पेमेंट कंप्लीट कर लेना है। जैसे पेमेंट कंप्लीट होगा, your account activation successfully का मैसेज आ जाएगा कि आपका अकाउंट जो है वो एक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पे गाइस आपको ओके करना है। ओके करने के बाद गाइस आप यहाँ से प्रोफाइल में जाके अपना पासवर्ड जो है उसको चेंज कर लेंगे और वापस से फिर से लॉगिन हो जाएंगे पासवर्ड चेंज करने के बाद। तो गाइस डैशबोर्ड का पेज कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे वॉलेट बैलेंस दिखेगा। अगर आप pan card अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो पेमेंट लगेगा वो यहाँ से ऐड मनी करके अप्लाई कर सकते हैं, पेमेंट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप इंस्टेंट पेन बना सकते हैं, ओटीपी बायोमेट्रिक थ्रू से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ जाके आप अपना सर्टिफिकेट जो है नवनीत कम्युनिकेशन का वो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और कहीं पे भी लगा के रख सकते हैं। यहाँ पे आप ई pan card को डाउनलोड कर सकते हैं, pan card का स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं और भी यहाँ पे कुछ कुछ सुविधाएं दी गई है। तो गाइस इस प्रकार से आप आसानी से NSDL pan card का आईडी क्रिएट कर सकते हैं, आईडी ले सकते हैं। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, अभी के लिए बेस्ट ऑफ लक गाइस।